हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जरूर कहना चाहूँगा, अगर किसी ने फर्स्ट टाइम विजिट किया चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को हिट कर लेना। अगर आप चाहो तो FREE Stock Market Classes इस चैनल को भी फॉलो कर सकते हो, लिंक ऊपर आई बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। उसी के साथ साथ कल के दिन यस आखिरी तीन ऐसे वीडियोस थे जिनके नोटिफिकेशन बहुत सारे लोगों तक नहीं पहुँचा है। इस वीडियो को भी ज़रूर देख लेना, जहाँ पे दो नए स्टॉक्स के बारे में यहाँ पे मैंने बातचीत यहाँ पे की है। तो ज़रूर ऐसे सारे वीडियोस के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे। इन वीडियोस को भी आप चाहो तो इस वीडियो के बाद कवर कर सकते हो। सो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों यहाँ पे हम लोग बात करने वाले एक ऐसा स्टॉक जिससे रिलेटेड भी बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट कमेंट सेक्शन में आते रहते हैं। ऑब्वियसली जैसे मैंने आप लोगों को बताया, मैं कमेंट जितना हो सके पढ़ने की कोशिश करता हूँ, रिप्लाई देना थोड़ा सा प्रैक्टिकली डिफिकल्ट होता है क्योंकि बहुत सारे कमेंट्स आते हैं। सो, ऐसे ही वीडियो में मैं यूजुअली आप लोगों के सवाल यहाँ पे मैं एक नोट डाउन कर लेता हूँ एंड जवाब देने की कोशिश वीडियो से ही यहाँ पे कर लेता हूँ। सो, दोस्तों यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं ऑब्वियसली IEX के बारे में, इंडियन एनर्जी एक्सचेंज। आज के दिन चलो अच्छी बात है, छः परसेंट की यहाँ पे तेज़ी देखने को यहाँ पे मिल रही है। बहुत सारे अलग अलग सवाल है यहाँ पे, बोनस से रिलेटेड है, रिकॉर्ड डेट से रिलेटेड है, बोनस कब मिलेगा, उसी के साथ साथ यहाँ पे एक गिरावट हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिल रहा है। FNO BAN से रिलेटेड भी जो न्यूज़ है वो भी है। उसी के साथ साथ देखा गया तो यहाँ पे सर आपने पीटी किया था, क्या आप कंटिन्यू यहाँ पे करोगे, राइट। ऐसे बहुत सारे सवाल यहाँ पे आ चुके हैं। सो एक एक सवाल को हम लोग यहाँ पे पकड़ने वाले हैं। सबसे पहले अगर मैं यहाँ पे एक जो सवाल का जवाब देना चाहूँगा, क्योंकि वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि सर यहाँ पे मैंने इस स्टॉक को हायर लेवल पे खरीदा। हायर लेवल मतलब इसका टॉप लेवल था 956, 52 एक हाई की बात करें, वहाँ से हम लोगों को गिरावट देखने को मिली, जो कि एक आम बात है। सो अगर किसी ने यहाँ पे खरीदा है 800, 850, 900, 950 पे, तो अगेन कहना चाहूँगा कोई भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। आपके पास जो स्टॉक है वो फंडामेंटली बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग है। अगर आपने बाय किया है, देखिए आप किसी भी लेवल पे बाय करो, उसके पीछे का कारण आपके पास जो होगा ना, मैं हमेशा पूछता हूँ अगर आपने बाय किया आपने क्यों किया। अगर मैं अपनी बात करूँ तो मैंने इसको रिसेंटली बाय किया था। क्यों किया था? ऑब्वियसली पीटी के लिए। पीटी मतलब पोजिशनल ट्रेड, बोनस की न्यूज़ आई थी, प्लस कंपनी के रिजल्ट कमाल के हैं। सो मेरे पास रीज़न है, राइट। ऑब्वियसली जो मैंने बाइंग प्राइस है उसके नीचे यहाँ पे चल रहा है और उससे मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है क्योंकि कंपनी फंडामेंटली स्ट्रांग है। आज नहीं तो कल हम लोग को अच्छा खासा प्रॉफिट यहाँ पे ज़रूर मिलेगा। सो मुद्दा एक याद रखना, यहाँ पे जो लोग पूछ रहे हैं सर यहाँ पे हायर लेवल पे खरीदा क्या एग्जिट कर ले, सबसे पहले ये दिमाग से निकाल दो, एग्जिट नहीं करना है। मेरी आधी एनर्जी इसी में चली जाती है क्योंकि बहुत सारे लोग अच्छे स्टॉक सिलेक्ट तो कर लेते सर, बट एग्जिट कर ले। क्यों? क्योंकि जैसे ही बाय किया उसके नीचे चला गया, क्या एग्जिट कर ले, क्योंकि हमें आदत होती है रोज़ जैसे ही सुबह मार्केट ओपन होता है हम लोग पोर्टफोलियो चेक करते रहते हैं, राइट, ऐप ओपन कर लेते हैं, तो उसके कारण वो डर लगना शुरू हो जाता है जब स्टॉक नीचे आता है। आज के दिन हरा निशान देखने को मिल रहा है, इसलिए ज़्यादा मतलब प्रॉब्लम नहीं होगी। बट अगर देखा गया जैसे ही अगर ये और नीचे जाना शुरू करेगा तो पैनिक क्रिएट हो जाएगा। तो कोई पैनिक की ज़रूरत नहीं है दोस्तों। क्यों पैनिक की ज़रूरत नहीं? क्योंकि एक साल के रिटर्न्स देख लेना 282% के रिटर्न दोस्तों। अभी इतना रिटर्न मिलने के बाद आप चाहते हो कि वो स्टॉक कभी नीचे ही ना आए, तो ये तो प्रैक्टिकली संभव नहीं है। सो, अगर आपको अपना डर भगाना है तो मैं जैसे आप लोगों को बोल चुका हूँ कि आपको देखना पड़ेगा कंपनी का बिजनेस। तो ये ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ, कमाल का बिजनेस है, एनर्जी एक्सचेंज का ये प्लेटफॉर्म मोनोपोली बिजनेस है, आप ऐसा भी बोल सकते हो। प्लस जो चीज़ें मैं बार बार आपको सिखाता हूँ, अगर आप चाहते हो तो कंपनी की Balance Sheet देखना, जहाँ पे लॉन्ग टर्म बोरिंग जीरो है, शॉर्ट टर्म बोरिंग जीरो है, डेट फ्री ये कंपनी है, राइट। अभी डेट फ्री है, इसका अर्थ ये नहीं कि रोज़ डेली के बेसिस के ऊपर नए 52 हाई लगाते ही रहेगा, ऐसा तो बिल्कुल भी होने वाला नहीं। कैश की बात करें तो 60 करोड़, 27 करोड़, लगभग 70 से 80 करोड़ कैश भी बढ़िया है। एंड रिजर्व्स की बात करें, देखिए कंपनी के नंबर्स अगर अच्छे रहते हैं ना तो ऑटोमेटिकली कंपनी के रिजर्व्स यहाँ पे बिल्ड हो जाते हैं। तो चलिए देख लेते हैं रिजर्व्स कितने हैं। 339, 359, लगभग 500 करोड़ के रिजर्व। तो full 5 star balance sheet वाली कंपनी, फिर भी हम लोग डर रहे हैं। क्यों डर रहे हैं? क्योंकि वो नीचे आ गया। इस चीज़ की आदत कर लेना, ये मेरा रोज़ का वीडियो का एक मतलब पॉइंट आपको हमेशा यहाँ पे मिल जाएगा अगर आपको मार्केट में टिकना है तो, वरना मार्केट में तो हर रोज़ 100 लोग आ जाते हैं, राइट, बट उसमें से टिकते हैं मुश्किल से कोई एक, राइट। उसको अगर आप मतलब अगर आपको टिकना है उसमें अगर आपको, तो आपको कंपनी का बिजनेस, कंपनी के रिजल्ट, कंपनी करती क्या है, Balance Sheet क्या है, उसके ऊपर आप लोगों को फोकस रखना पड़ेगा। यहाँ पे तो ये अप्स एंड डाउन्स वाली चीज़ें तो यहाँ पे चलती रहती है। यस सर, यहाँ पे अच्छे नंबर्स भी आ गए, बोनस की न्यूज़ भी बहुत शानदार, एंड जैसे हम लोगों ने देखा कि बोनस का रेशो भी शानदार है, फिर भी गिरावट, तो ऑब्वियसली यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं सबसे पहले रिजल्ट की बात करें, ओवर एक्सपेक्टेशन हो सकते हैं, रिजल्ट में कोई खोट नहीं है, रिजल्ट बहुत ही शानदार है। एंड ये सिर्फ अभी के रिजल्ट की मैं बात नहीं कर रहा हूँ, अगर आप इसके क्वार्टरली रिजल्ट अगर इसके पहले की भी चेक करोगे, सेल्स को देख लेना, यहाँ पे पहले 71 था, फिर 85, फिर 95, फिर 90, फिर 109। इस वक्त सितंबर की बात करें, तीन तीन महीने की सेल्स की बात कर रहा हूँ। पहले ऑपरेटिंग प्रॉफिट 58, देन 70 क्रॉस किया, फिर 80 क्रॉस किया, देन आप देख सकते हैं 96 क्रॉस किया। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी आप देख सकते हैं 81, 85, राइट नाउ 88%। सो बिल्कुल भी खराब नंबर्स नहीं है। अगर हम लोग यहाँ पे एनपी एटी के ऊपर अगर हम लोग देखते हैं नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, तो वो भी पहले क्वार्टर में 47, then next quarter 60, then next quarter 64, then flat, and then recently सितंबर की अगर हम लोग बात करें 78। ये तो तीन तीन महीने का डेटा यहाँ पे हो गया। अगर आप चाहो तो 12 मंथ का डेटा भी यहाँ पे देख सकते हो, जिसमें पूरा पीएनएल आता है। एंड वो डेटा मार्च 2011 से अगर आप चाहो तो देख सकते हो, लगभग 10 साल का डेटा है। तो नेट प्रॉफिट पहले कंपनी 19 करोड़, फिर लगभग 35 करोड़, देन 66 करोड़, 92 करोड़, देन थोड़ा सा नीचे 90 करोड़, देन 100, 114, 132, 165, 78, 213 करोड़ एंड 266 के आसपास। मतलब बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस है। एंड इस, यही तो रीज़न है दोस्तों, ये स्टॉक 200 प्लस परसेंट चल रहा है एंड ये कोई बबल वाला स्टॉक भी नहीं है, अच्छा परफॉर्मेंस है, राइट। हाँ, इतना हम लोग ज़रूर एग्री कर सकते हैं कि वो एक्सेस जो बढ़ाया जाता है वो तो ऑपरेटर का जो खेल रहता है वो तो हमेशा चलता ही रहेगा, राइट। ये इसके पहले भी चलता था, आज भी चल रहा है, ये फ्यूचर में भी यहाँ पे चलने वाला है, उससे हमें डरने की ज़रूरत नहीं होती है, राइट। एक हद होती है बट उसके ऊपर वो स्टॉक को यहाँ पे लेके जाती है। जैसे कि मैंने आप लोगों को एक चार्ट पैटर्न पे भी यहाँ पे बताया था कि स्टॉक यहाँ तक चल रहा है, हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं यहाँ तक चलना चाहिए एंड वो चल भी गया तो अच्छी बात है। उसके ऊपर वो जो चल रहा है उसको एक्सेस पकड़ लेने का, क्योंकि यहाँ पे तो वो ऑपरेटर का बुल एंड बियर का जो खेल है वो चलता ही रहेगा। एंड प्लस आपको पता है फ्यूचर एंड ऑप्शन में भी ये स्क्रिप्ट है एंड FNO BAN में इसका भी नाम आ गया, 95% अगर क्रॉस होता है, अलग-अलग लिमिट्स रहते हैं, आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है, उसमें भी बैन अनबैन के। सो जैसे FNO BAN हो गया तो ऑलरेडी मैं आप लोगों को IRCTC में एक्सप्लेन कर चुका हूँ कि FNO BAN होता है तो कैसे बड़े प्लेयर्स यहाँ पे अपनी पोजीशंस कट करना शुरू करते हैं, क्योंकि क्या मिलता है नहीं है उनको, उनको सामने से इंश्योरेंस नहीं मिलता है। अगर इंश्योरेंस नहीं मिलेगा, अगर वो स्टॉक नीचे गया वहाँ पे बाइंग प्राइस से, तो वो पूरा घाटा उनको ही झेलना पड़ेगा। अगर इंश्योरेंस रहेगा, मतलब FNO में वो स्क्रिप्ट अवेलेबल रहेगी, तो फिर वो बड़े पोजीशंस मतलब आराम से वहाँ पे कैरी कर लेते हैं। सो यही रीज़न है IEX भी हम लोग को यहाँ पे FNO BAN के अंदर आते हुए देखने को मिला है, इसके चलते प्रेशर देखने को मिला है, तो उससे बिल्कुल भी डरने की ज़रूरत यहाँ पे नहीं है। ये मैं इसलिए बोलता हूँ दोस्तों क्योंकि कंपनी के नंबर, अगर कंपनी के नंबर में दम नहीं होता तो फिर मैं आपको ये नहीं बोलता कि बिंदास होल्ड करो करके, नहीं, तो फिर हम लोग ज़रूर विचार करते, बट कंपनी के नंबर में एक्चुअल में दम है। आप चाहो तो कंपनी के Q2 के नंबर वाला रिजल्ट का वीडियो भी मेरा यहाँ पे चेक कर सकते हो। तो सबसे पहले ये डर वाला जो फैक्टर है ना उसको निकाल दो। हर रोज़ कोई ना कोई एक नई स्टॉक, जो फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक है वहाँ पे हम लोग यही गलती है, जैसे मैं आपको बोल चुका हूँ कि चैनल की ओपन किया था, रिटेल इन्वेस्टर की दो गलतियाँ। नंबर वन, खराब स्टॉक पिक करते हैं, राइट, तो वो हमें चेंज करना है, अच्छे स्टॉक की ओर जाना है। एंड सेकंड, ऐसे रिटेल इन्वेस्टर जो अच्छे स्टॉक पिक करते हैं वो डर के मारे बेच देते हैं एंड 4-5 साल के बाद बोलते हैं कि अरे काश मैं होल्ड करता तो आज मस्त 200-300% तो रिटर्न्स मेरे भी बनते। तो वो काश वाली सिचुएशन आपके पास, वो रिग्रेट नहीं होना चाहिए आपको। तो वो रिग्रेट अगर आपको नहीं होना चाहिए तो इसीलिए ये कंपनी अच्छे वाले हैं, उनके साथ बने रहना आपको आना चाहिए। कोई ख़राब स्टॉक आपने पिक नहीं किया है, कोई चिंता करने की बात नहीं। सर हमने पीटी के लिए इसको ऐड किया तो कोई चिंता करने की बात नहीं, आपको लंबा खेलना है। मैंने पीटी के इसमें पोजिशनल ट्रेड में ही वहाँ पे एक जो मेरा कॉन्सेप्ट है वो मेरी ही टेक्निक है जो मैंने एक्सपीरियंस से गेन की है। आप चाहो तो उसको SMKC टेक्निक भी बोल सकते हो पीटी वाली। तो उसमें मैंने क्या बताया कि अगर हम लोग गलत गए तो हम लोगों को होल्ड करना पड़ेगा। सो होल्ड करोगे तो अल्टीमेटली फ़ायदा वहाँ पे आज नहीं तो कल होगा ही। तो इसीलिए हम लोग यहाँ पे होल्ड करके आगे यहाँ पे बढ़ेंगे। कोई ख़राब स्टॉक नहीं है, अच्छा ही स्टॉक है, बिंदास बेफिक्र होके आप लोग यहाँ पे कंटिन्यू कर सकते हो। नेक्स्ट अगर बात करें तो ऑब्वियसली यहाँ पे बोनस से रिलेटेड ऑब्वियसली ये जो नए लोग हैं वो ये सवाल पूछ रहे हैं। अगर आप लोग मार्केट में यूज्ड हो गए होंगे तो आपको थोड़ी सी बातें मतलब इरिटेट भी करती होंगी रिपीटेशन की ओर से। यहाँ पे बोनस की बात करें तो 21 अक्टूबर को बोनस सामने आ गया, एक के बदले दो शेयर मिलेंगे। बहुत ही बढ़िया बोनस का ये रेशो है। यस, इसको टू इज टू वन ही बोलते हैं, बट एक के बदले दो शेयर मिलेगा, ऐसा यहाँ पे उसका ये रहता है।
राइट। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो सर बोनस कब मिलेगा? जैसे मैंने आपको कहा था दो बॉक्सेस रहते हैं, first and second. First box से तो मंजूरी मिल गई, अभी सेकंड बॉक्स जनरल मीटिंग कभी ना कभी तो कंडक्ट हो जाएगी, उसकी डेट सामने आ जाएगी, शायद से आ भी गई होगी, आप लोग जरूर चेक कर लेना। उसमें शेयर होल्डर का अप्रूवल मिल गया तो RECORD DATE सामने आ जाएगा एंड बोनस भी वहाँ पे हो जाएगा, राइट। जो भी स्टॉक का प्राइस रहेगा समवेयर अराउंड डिवाइड बाय 3 हम लोग कर लेंगे तो उसी के आसपास उसका एडजस्टेड प्राइस हम लोग को देखने को मिल जाएगा। एंड ये सेकेंड जो स्टेज रहता है ऑब्वियसली शेयर होल्डर के हाथ में वो चीज़ें रहती है अप्रूवल की, तो वो तो कोई अपने पैर के ऊपर कुल्हाड़ी यूजुअली नहीं मारेंगे, हम लोग ऐसे ही मान के चलेंगे 99.9% यहाँ पे शेयर होल्डर बोनस को अप्रूवल यहाँ पे दे देंगे। सो ऑब्वियसली RECORD DATE वो सारी चीज़ें टाइम यहाँ पे लगेगी। अभी तो आप लोग देख सकते हैं आईआरसीटीसी में भी अभी तक हम लोग को प्रॉपरली स्प्लिट होते हुए देखने को नहीं मिला, ये हमेशा लंबी अवधि के प्रोसेस रहते हैं। सो वीडियो को क्लोज करने से पहले मैं इतना ही कहना चाहूँगा यहाँ पे कि जो लोग यहाँ पे पैनिक हो रहे थे, तो पहले तो पैनिक की तो कोई बात बनती ही नहीं है, अच्छा क्वालिटी स्टॉक है। हाँ, बुरा लगता है कि अगर हम लोगों ने खरीदा है उसके नीचे जा रहा है, पोर्टफोलियो माइनस में देखने को मिलता है उस पर्टिकुलर स्टॉक के वजह से, तो बुरा तो लगेगा, स्वाभाविक बात है। बट अगर आप लोग बिल्कुल नए हैं तो मैं वही आपको बताना चाहूँगा, मैंने भी इनिशियल स्टेज में यही गलती की थी कि अच्छे स्टॉक को बेच दिया, क्यों? पैनिक के चक्कर में, एंड बाद में देखा ये तो स्टॉक कहाँ से कहाँ चला गया, पैसा 3-4 गुना बन गया बाद में। तो इसलिए कहना चाहूँगा इस स्टॉक में भी आपको वैसे ही पैसा मिलेगा, बट आपको टाइम देना पड़ेगा, पैनिक नहीं करना है आप लोगों ने। मार्केट में वॉलेटिलिटी अभी फिलहाल बनती हुई देखने को यहाँ पे मिल रही है, कहीं तो जाके मार्केट थोड़ा बहुत ज़रूर रुकेगा, कहीं तो जाके थोड़ा बहुत करेक्शन ज़रूर होगा। सो वही फेज हम लोग को थोड़ा बहुत देखने को यहाँ पे मिल रहा है। कंपनी अच्छी है, उसके बिजनेस अच्छा है, कंपनी के लेटेस्ट रिजल्ट भी कमाल के, देन कोई डरने की बात नहीं, आप लोग बिंदास यहाँ पे कंटिन्यू कर सकते हैं। ये वॉलेटिलिटी पहले भी थी एंड आगे भी रहने वाली है, बट याद रखिए जब कोई भी स्टॉक भागता है दोस्तों तो फिर वो पकड़ में नहीं आता है सीधा, मतलब सर्किट के ऊपर सर्किट 15% 20% 15% 20%। आप लोगों ने देखा आईआरसीटीसी जो पुराने शेयर होल्डर है उन्होंने तो कमाल के रिटर्न्स यहाँ पे कमाए हैं, जो अभी अभी उन्होंने बिना रीजन के किसी ने भी बाय किया है, जैसे बोलते हैं कि चलती गाड़ी में जंप किया है, वो थोड़े से यहाँ पे परेशान है, बट उनको भी चिंता करने की जरूरत नहीं, वो अच्छा स्टॉक है। सो IEX की भी मैं बात करूँ दोस्तों कि इन द केस अगर आपने IEX में भी चलती हुई गाड़ी में मतलब रैली में इसको पकड़ा है विदाउट एनी रीजन बाइंग का, तो, तो भी आपको डरने की ज़रूरत यहाँ पे नहीं है, क्योंकि ये अच्छा स्टॉक है। बहुत सारे लोग गलत स्टॉक में गलत मतलब बोलते हैं ना ऐसे भागते हुए ट्रेन को पकड़ते हैं एंड वो तो ट्रेन ही गलत रहती है, जहाँ पे जाना चाहिए वो जाती ही नहीं और किधर और जाते हैं एंड आपको बाद में नुकसान होता है। सो IEX हो, आपको कोई भी चिंता करने की जरूरत नहीं, आपको टाइम देना आना चाहिए दोस्तों। मैं बार बार कह रहा हूँ ये 200-300% ये ऐसे ही नहीं बने हैं, इसके पीछे बहुत लंबा पीरियड ऑफ होल्डिंग है, राइट। आप जितना पीरियड ऑफ होल्डिंग कम करोगे, 6 महीना कर देते, देखो रिटर्न्स देखो कम हो गए कि नहीं, 97 हो गए, एक महीना कर लेता हूँ कितना हो गया रिटर्न, कितना 25% हो गया, थोड़ा और कम कर दूँ, ये देखिए माइनस में ही चले गए। तो क्या समझ में आता है कि आप चाहते हो 5 दिन अगर आप इस स्टॉक को होल्ड करते हो एंड एक साल वाले जिन्होंने इस स्टॉक को होल्ड किया है लगभग 365 डेज, उसके रिटर्न्स आपको चाहिए, तो ये तो होगा नहीं, उसके लिए तो आपको भी इतना लंबा खेलना पड़ेगा, उतना लंबा होल्ड करना पड़ेगा। तो फिर आप भी यहाँ पे जाके बोलोगे कि यहाँ पे हम लोगों ने इतना टाइम होल्ड किया तब जाके हमें रिटर्न्स मिला है। सो इतना ही कहना चाहूँगा बार बार आप लोगों को कि ये जो बात है कि लॉस में निकाल दो, लॉस में निकाल दो, तो लॉस में तो बिल्कुल नहीं निकालना है, बाकी आपकी मर्जी, आपका टारगेट अचीव हुआ है तो आप लोग एग्जिट कर सकते हो, आप चाहते हो तो कंटिन्यू भी कर सकते हो। सिर्फ और सिर्फ एक ही बात कहना चाहूँगा कि कुछ भी कर लेने की चाह कि इस स्टॉक को लॉस में तो मत निकालना, ये लॉस में निकालने वाला स्टॉक बिल्कुल भी नहीं है, फंडामेंटल मोनोपोली वाली बिजनेस वाली एक कंपनी है। सो ज़रूर अगर आपके पास ये है तो आप लोग कंटिन्यू कर सकते हो। जितने भी आपके डाउट्स थे वो भी मैंने यहाँ पे कवर कर लिए। जैसे मैंने कहा कि F N O ban के वजह से बड़े पोजीशंस हम लोग को यहाँ पे बनते हुए देखने को नहीं मिले, उनको चाहिए इंश्योरेंस, इंश्योरेंस अवेलेबल नहीं है, तो उसके कारण यहाँ पे बड़े पोजीशंस जो पहले एग्जिस्टिंग पोजीशंस थे वो हम लोग को यहाँ पे मतलब बंद होते हुए देखने को मिल गए, वहाँ पे सेलिंग देखने को मिल गई, इसके चलते स्टॉक नीचे आया है। सो ये तो एक आम प्रक्रिया है, जैसे मैं हमेशा कहता हूँ कि गिरावट के पीछे की वजह क्या है, तो वजह तो एक नॉर्मल सी बात है, ये तो ट्रेडर लोगों की मतलब बोलते हैं ना, ये तो नॉर्मली चीज़ें चलती रहती है, बाय सेल बाय सेल चलता रहता है, उसके वजह से हम लोग को ये गिरावट यहाँ पे देखने को मिली है। ना कोई कंपनी का परफॉर्मेंस खराब हुआ है, ना कंपनी का कोई बिजनेस खराब हुआ है, ना कंपनी के कोई रिजल्ट खराब हुए हैं। सो, आशा करता हूँ आप लोगों को जितने भी डाउट्स थे वो क्लियर हो गए होंगे। अगर आपके पास ये है कंपनी तो लंबी अवधि के लिए ज़रूर कंटिन्यू कर लेना। अगेन डिस्क्लेमर देना चाहूँगा, येस ये कंपनी मेरे पोर्टफोलियो में भी है, अगर आपको कोई भी पॉइंट ऐसा लगा होगा कि बड़ा चढ़ा कर बताया है तो आप उसको भी स्ट्रेट अवे इग्नोर भी कर सकते हो। सो, आशा करता हूँ आप लोगों के सारे पॉइंट्स क्लियर हो गए होंगे एंड वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, तो आप चाहो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर भी कर सकते हो। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।